Hello students, आप सभी का स्वागत है महादेव यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बेटा बात करने वाले हैं आपकी worksheet number assessment worksheet number 6 के बारे में, जो class 6 की है। और आज की डेट क्या है बेटा? आज की डेट है आपकी 3/11/2021। और याद रखिएगा यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस वर्कशीट को चालू करने से पहले बच्चों बता दूं कि लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट किया जा चुका है। अगर आप भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर कर विन होना चाहते हो बहुत सारे प्राइसेस को, तो वीडियो को कर लो बेटा लाइक, चैनल को कर लो subscribe, फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट जरूर करना, साथ ही साथ इसके लिंक को क्या कर लेना, ज्वाइन कर लेना। एक बात और बेटा बता दूं, आप सभी क्या है राइटिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो कमेंट में बताइएगा, हम आपको लिंक देंगे, वहां से आप ज्वाइन हो जाएंगे। चलिए सेक्शन नंबर 1 के बारे में जानते हैं। यहाँ पर आपको 1 से 2 लाइन में आंसर देना है। पहला क्वेश्चन क्या है, name the coloured part of flower and why these are colourful. ठीक है, तो चलिए इसका आंसर क्या होगा मैं आपको दिखाता हूँ। तो बेटा पहले के ए का आंसर क्या है, the petals are the colourful part of flower, they are colourful because they attract insect. ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या होगा। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, what is sepal, write its function. तो बेटा पहले के बी का आंसर क्या होगा, sepal are green leaf like structure protecting the buds, they are form the outer most whorl, ठीक है, outer most whorl of a flower. ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या होगा। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, name the male reproductive organ of a flower, write its different part. ठीक है, तो बेटा इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सी का, stamens are the male reproductive part of flower. इसके डिफरेंट पार्ट्स क्या होते हैं, एक होता है फिलामेंट एंड एंथेरा। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा अगला क्वेश्चन है, what are ovules and where they are located in flower. ठीक है, चलिए देखते हैं क्या होगा इसका आंसर। तो बेटा डी का आंसर क्या हो जाएगा, डी का आंसर होगा plant structure that developed in seed when fertilised the ovules is located inside the portion of flower called the zygonium. ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या होगा। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है आपका, what do you mean by pollination. Pollination का क्या मतलब होता है? तो बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा, pollination is the act of transforming pollen grain from the male anthera of flower to female stigma. ठीक है, ये आपका हो जाएगा ई का आंसर पहले के। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, एफ वाला, what are the function of a flower. Flower का फंक्शन क्या होगा? तो बेटा एफ का आंसर क्या हो जाएगा, the main function of flower is produce the fruits and seeds. ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, name the female reproductive part of flower, name its different parts and draw the diagram also.
तो बेटा इसका आंसर हो जाएगा पिस्टल। पिस्टल क्या होता है बेटा? फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। इसके डिफरेंट पार्ट कौन से होते हैं? स्टेगमा, स्टाइल एंड ओवरी। और डायग्राम क्या बनाओगे बेटा आप? ये वाला डायग्राम बना दोगे, ठीक है, पूरा देख लो अच्छे से। चलो देखते हैं अगला प्रश्न क्या होगा। तो बेटा अगला प्रश्न आपका क्या है? अगला प्रश्न दिया गया है कि what is photosynthesis, where does it occurs in plant and what are the things required in the plant in process. तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो बेटा इसमें लिख लीजिए, the process by which green plant turn carbon dioxide in water, carbon dioxide and water in food and us using the energy from sunlight. The photosynthesis take place in chloroplast which contains the chlorophyll and carbon dioxide, water, sunlight required by plant for photosynthesis. इसके बाद आप ये प्रोसेस लिख देना, ठीक है, जो प्रोसेस यहाँ पर लिखी है, मतलब जो रिएक्शन लिखी है, ठीक है। देखो ये रिएक्शन है कैसी, टाइपिंग में थोड़ी वजह से ये ऐसे लिखनी नहीं पड़ रही है। रिएक्शन है आपकी सी ओ टू, ठीक है, सिक्स सी ओ टू, ठीक है, plus six H two O, ठीक है, फिर प्लस आप लिख सकते हो सनलाइट, सन या लाइट एनर्जी, ठीक। इसके बाद ये क्या हो जाएगी बेटा, कन्वर्ट हो जाएगी C six H twelve O six plus six O two, ठीक है, ऐसे लिखना बेटा इसको, ठीक है। तो याद रखिएगा, इसके बाद आप क्या करोगे, ये डायग्राम बना दोगे। आप एक बात याद रखना, ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन आंसर लिखना लॉन्ग में ज़रूरी नहीं होता है अगर आप डायग्राम बना रहे हो। तो डायग्राम अगर आप बना रहे हो तो बेटा आपका इतना आंसर बहुत है, इनफ है, और आप इस डायग्राम को जरूर बना लेना, आपको फुल नंबर मिलेंगे और बहुत ही अच्छे नंबर मिलेंगे, ये गारंटी मेरी है अगर आपने डायग्राम बना दिया। डायग्राम बना दिया, नंबर बहुत ज़बरदस्त मिलने वाले हैं, गारंटी है आपके Doraemon sir की। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या होगा। तो बेटा आपकी आगे जो कार्य पत्रिका है ये होती है यहीं पर समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पासवर्ड करना। धन्यवाद प्यारे बच्चों।